Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to uh, share some important announcement with you related to KAS crash course, UPSC cash crash course और जो JK police SI का सिलेबस जो है, जो कि सेम है किसके साथ, KAS के सिलेबस के साथ, जो मैंने कल आपको शेयर किया था 2016 का सिलेबस भी सेम है जो KAS का प्री वाला सिलेबस है या UPSC का प्री वाला सिलेबस है, ठीक है। उसके बारे में कुछ अनाउंसमेंट है। जैसे मैंने आपको बोला था, बहुत सारे मैसेज आई थी मुझे रिलेटेड टू सर कि आप कब KAS का बैच जो है क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। अभी हमारे पास फाइव मंथ्स है, हम आपको अच्छे तरीके से एक क्रैश कोर्स प्रोवाइड करेंगे। आपको मेरा पढ़ाना पता ही है, मेरा study material पता है। इन इस क्रैश कोर्स तो चलेगा किसके लिए, प्री के हिसाब से, लेकिन वही नोट्स, सेम नोट्स आप मेंस में लिखोगे, आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, सेम नोट्स आपको छापना है मेंस में, KAS में। ये मेरी गारंटी है, आप उन नोट्स को छाप लो, आपको मार्क्स देखने को मिलेगा, ठीक है, आप आंसर लिख पाओगे, ठीक। उसके बाद उसके बाद करंट जो है, करंट आपको डेली बेस पे आपको मैं प्रोवाइड करूंगा। जो जो टॉपिक होगा हाफ एन आवर का करंट को चलेगा तीन चार महीना कंटिन्यूसली, सो that उसमें से आपको जो इंपॉर्टेंट इशूज है जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो ये आप पेज देख सकते हो, अनाउंसमेंट है related to KAS batch, crash KAS, UPSC, JK police SI. अगर किसी को करना होगा आज ही कर लो, सिलेबस सेम है, फिर आगे आपको टाइम बच जाएगा जब कि आपके रिक्रूटमेंट आ जाएगी। फिर दूसरी बात, एनटी का जो भी है यहाँ से कवर कर लो, अभी आपके पास टाइम है, क्योंकि जब पोस्ट निकल जाएंगे उसमें आपको क्या करना है, इतना ही आपको करना है, आपको सिर्फ उस टाइम क्वेश्चन प्रैक्टिस लगानी है जब आपकी तैयारी होगी। तीसरा जो है JKSSB वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसलिए बोल रहा हूँ JKSSB वालों को क्योंकि आपके पास सिक्स मंथ्स हैं किस लिए प्रिपरेशन करने के लिए, फाइनेंस अकाउंट्स ASSISTANT के लिए। लेकिन अब छः मंथ्स तो नहीं पढ़ोगे वो कंटिन्यू, आपको टू आवर रखना है और क्रैश कोर्स आप यहाँ से लेकर जाओ, आपको चीज़ें कॉन्सेप्ट जो है अच्छे तरीके से समझ आएगा, आगे जो आपके एग्जाम्स देने हैं वो आप तैयार कर सकते हो। सीट्स लिमिटेड हैं, जो first first come first serve है, ठीक है। कुछ टाइम के लिए रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, फ्रॉम आज ट्वेंटी नाइन है अप टू 05 June तक रजिस्ट्रेशन ओपन रहेगा। जो जो स्टूडेंट इसमें जुड़ सकता है उसके बाद उसको ज्वाइन नहीं कर सकता है। रजिस्ट्रेशन फीस जो है, जो बेसिक एक फ़ी है that is thousand rupees, ये टेक्निकल चार्ज समझो या आप रजिस्ट्रेशन फ़ी इसको बोल सकते हो। जैसे एक फॉर्म अगर कहीं पर एडमिशन करना होता है किसी इंस्टीट्यूशन में, आपको एक फॉर्म लेना पड़ता है, उस फॉर्म को आप क्या देते हो, रजिस्ट्रेशन फ़ी, फिर आप पेड पे करते हो। तो ये उस तरीके से नहीं है सिर्फ आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी करना है, इसमें आपको लेक्चर्स भी मिलेंगे और आपको पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स भी मिलेंगे। नोट्स उसको ही मिलेगा जो इस रजिस्ट्रेशन बैच में होगा। मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा नोट्स को, ये बात आपको जहन में होना चाहिए। नोट्स मैं ओपन डिस्क्लोज नहीं करूंगा, सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए होगा जो कि बैच को ज्वाइन करेगा, उनको ही वो कंटेंट मिल जाएगा। कंटेंट के कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंटेंट जो हाई क्वालिटी का कंटेंट होगा, टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन से जो आ, मतलब आ, इकट्ठे किया है कंटेंट बुक से पढ़ के, ठीक है, एनालिसिस करके नोट्स बनाए, आपने देखा होगा, आपको बो, देख, बोलने की ज़रूरत भी नहीं, लेकिन आप फिर भी स्टिल चेक कर सकते हो नोट्स में कंटेंट कितना है। फुल फ्लेज तरीके से आपको जो कुछ बेसिक बुक्स अगर होंगे वो मैं बताऊंगा आपको कौन कौन से साथ साथ में पढ़ने, वो आप अच्छे तरीके से। वी टाइम के बाद देखते हैं हम आगे आगे क्या करेंगे। फिलहाल हम ये हैं, तो यहाँ पर लिखा क्या है, Registration Started, registration start है, अभी से आप रजिस्ट्रेशन करना है स्टार्ट कर दो। आपको टेलीग्राम जो है ग्रुप में लिंक मिल जाएगा, ठीक है, ज्वाइन कर लो। जिस टाइम फिर आपको देखना होगा लेक्चर आप देख सकते हो, वह वहीं पर होगा, ऐप में ही होगा, ठीक है। जिस टाइम आज देखना है, कल देखना है, दस दिन बाद देखना है, पंद्रह दिन बाद देखना है, वो आपका अपनी मर्जी है कब देखना है, लेकिन रजिस्ट्रेशन के लिए लिमिटेड है। रजिस्ट्रेशन के लिए यही सात दिन है आपके पास, इन सात दिनों में आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करनी है। रजिस्ट्रेशन चार्ज जो है that is just rupees one thousand. Admission open है, आपको ये दो नंबर्स मिलेंगे, जो भी आपको क्वेरीज होंगे आप मैसेज करोगे, इन पे टेक्स्ट मैसेज करोगे, इतना लिखोगे आप कि आ, अपना नाम लिखना है और अपना इशू लिखना है, क्या आपका इशू आ रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, ये आप इसमें लिख सकते हो। नंबर दो बातें ये होगी। तीसरा कि आपको मेरा पढ़ाना पता है मैं किस तरीके से पढ़ाता हूँ। अगर मैंने आपको फ्री में चार महीने कंटिन्यूस कंसिस्टेंसी रखी है आप लोगों के साथ, आपने from the first day ninth January से आप याद करो कंटिन्यूसली मेरा लेक्चर आ रहा था कंटिन्यूसली। आप देखो कोई भी सबसे ज़्यादा मेरे ही लेक्चर्स हैं, जहाँ से भी मैंने पढ़ा है सबसे कंटिन्यूसली मेरे लेक्चर्स आ गए थे, ठीक है। तो वो मेरी कंसिस्टेंट, तो वो मैं उसमें कंप्रोमाइज़ मैं नहीं करता हूँ। वो मैं आपको लोगों को भी बोल रहा हूँ कि किसी भी चीज़ में कंप्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है, खासकर स्टडी में। तीसरी बात यह है कि अगर मैं ये रजिस्टर ये रजिस्ट्रेशन बैच तो शुरू हो गया, तो रजिस्ट्रेशन बैच के लिए मैं एक स्पेशली खुद कनेक्ट रहूँगा, स्पेशली खुद गाइड करूँगा, एक लेआउट दे दूंगा आपको कितना पढ़ना है, कितना कम पढ़ना है, कितना ज़्यादा पढ़ना है, किस टॉपिक को कितना टाइम देना है, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस आते हैं, पूरा एनालिसिस होगा, टाइम टू टाइम एनालिसिस होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के, जो भी UPSC के पेपर्स हैं उसमें से आपको फिर अंदाज़ा चलेगा किस तरीके से तैयारी करनी है। फिर आपको वेट नहीं करना है कि किसी को भी अब हम कोर्स ले लेंगे, फिर क्रैश कोर्स के बाद नेक्स्ट साल के लिए 2022 के लिए किसी को तैयारी करनी है, फिर वो बोलेगा अब मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। इससे आपको फुल फ्लेज तरीके से पता चलेगा। सबसे बड़ा बैरियर जो होता है एग्जाम को क्वालिफाई करने का वो होता है प्री, प्री में काफ़ी ज़्यादा बच्चे होते हैं, उसमें से एक बार आप बाहर आ गए ना, मतलब वो आपने एक बार क्रॉस कर लेना, <clears throat> आपको अपने आप माइंड जो होता है <clears throat> कॉन्फिडेंस मिलता है, ये आपने देखा होगा, ठीक है। यही मैं बोलूँगा कि सभी रजिस्ट्रेशन करो, अभी आपको एक चांस मिल रहा है, मैं भी आप लोगों के साथ खुद कनेक्टेड हूँ। रजिस्ट्रेशन कर लो, जिसको करना होगा कर लो, जिसको नहीं करना कोई इशू नहीं है, आप अपने हिसाब से तैयारी कर लो, ठीक है। मैं यही सजेस्ट करूँगा क्योंकि क्या है ना कि आपके पास सिक्स मंथ्स है, सिक्स मंथ्स करोगे क्या आप, ये मसला है ना, क्योंकि अभी आप घर से बाहर भी नहीं निकल सकते हो, घर में बैठे हो तो कोर्स ले लो, देखते रहो, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। जैसे मैंने इकोनॉमिक्स आपने पढ़ा होगा मेरे पास, अभी देखो इकोनॉमिक्स में किस तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, art and culture full fledge तरीके से हो जाएगा।
आपका साइंस एंड टेक जो भी है हम सब कुछ इसमें करेंगे, जो जो आपके course में मेंशन किया। ये प्री ओरिएंटेड है, क्रैश course है, ठीक है, ये जहन में रखना, प्री ओरिएंटेड है, क्रैश course है, आप अंदाजा लगे जो भी, लेकिन हम प्री ओरिएंटेड पढ़ रहे हैं, इसमें प्री ओरिएंटेशन रहेगा, क्रैश course रहेगा, लेकिन जो study material है उसी study material से पढ़ाऊंगा मैं, लेकिन वही study material आप मेंस में लिखोगे, आप मेंस में वही study material आपको मेंशन करना है वहाँ पर। तो चलो आज जो है, आज का टॉपिक जो मैं स्टार्ट करना, ये आपके पास ये अभी आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम के ऊपर। यह आप सीधे आप, अगर आपने Waheed Sir's Academy की ऐप डाउनलोड की होगी, Waheed Sir's Academy ऐप में आपको मिल जाएगा स्टोर, वहाँ एक ऑप्शन होगा होम होगा, फिर होम होता है स्टोर, स्टोर पे आपको क्लिक करना है, वहाँ पर आपको होगा अप्लाई, वहाँ पर लिखा होगा रजिस्ट्रेशन फी 1000, तो वहाँ पर क्लिक करना है। फिर वहाँ पर आप किसी भी तरीके से पे कर सकते हो, आप क्रेडिट कार्ड से करो, आप डेट, डेबिट कार्ड से करो, आप क्या बोलते हैं उसको नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हो, आप पेटीएम करो, जो भी आपको करना आप कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट टाइम जम्मू कश्मीर में लॉन्च हो रहा है ये वाला course, जो कि thousand rupees basic registration fees के ऊपर है। अभी तक ये किसी ने नहीं किया है, ये मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें, मैं खुद इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ, ठीक है। आपको पत, आपने देखा होगा मुझे, मेरी कंसिस्टेंसी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आगे भी इसी तरीके से फुल फ्लेज तरीके से रहेगा। नोट्स आपको यही मिलेंगे जिन नोट्स से मैं आपको पढ़ाऊंगा, फिर आपको बाहर क्या पढ़ना है वो मैं साथ बताऊंगा, क्या नहीं पढ़ना है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। लिमिटेड सीट्स हैं, टाइम लिमिटेड है। तो चलो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है रिलेटेड टू INFLATION। आप नोट्स देख सकते हैं, इन्हीं नोट्स, यही आप नोट्स आपको मिल जाएंगे जहां से मैं आपको पढ़ा सकता हूं, ठीक है। फुल फ्लाइट है, अच्छे तरीके से बनाया है, एक ही जगह पर है, बहुत सारे बुक्स का कंटेंट एक जगह पर है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। सबसे पॉइंट, पहला point of discussion is INFLATION होता क्या है। देखो क्वेश्चंस कैसे मैंने बनाए इसमें, why do we need to calculate INFLATION, INFLATION को क्यों कैलकुलेट किया जाता है। क्वेश्चन अगर आएगा आपको कल एग्जाम में, मेंस में अगर आप क्वेश्चन आ जाएगा क्यों विच रिलेटेड टू INFLATION कोई क्वेश्चन आ जाएगा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पता होना चाहिए कि INFLATION क्या जरूरी होता है। बेसिक इंट्रोडक्शन में डालोगे आप why do we need INFLATION आप लिखोगे। उसके बाद ये वाई क्यों INFLATION। Next point of discussion is what is INFLATION। INFLATION होता है क्या, पता होना चाहिए, चीज़ों को रिलेट करते तब आपको मजा आ जाएगा। उसके बाद जब हम आगे चलते फिर देखते कौन कौन सा टाइप है INFLATION का और रेट बेस्ड INFLATION क्या होता है ये भी हम देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो होता है कॉजेज क्या होते हैं INFLATION के, सब कुछ देखेंगे। हर एक चीज़ जो जो फैक्टर्स क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ INFLATION के, तो डब्ल्यू पी आई क्या होता है, ठीक है, डब्ल्यू पी आई क्या होता है, कॉस्ट प्लस INFLATION क्या होता है, ठीक है, मेजरमेंट्स कैसे किया जाता है INFLATION को, यही नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो है डब्ल्यू पी आई क्या होता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या होता है, और दूसरा जो है, जो भी होगा वो हम आगे पढ़ेंगे। ये बहुत लंबा टॉपिक है, लेकिन आज मैं जो आपको पढ़ाऊंगा कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, सो दैट आपको एक अंदाज़ा लगेगा हम किस तरीके से KAS का course स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन है, why do we need to calculate inflation to calculate the purchasing power of consumer. सबसे पहला पॉइंट है जो परचेजिंग पावर होता है, मतलब आपको खरीदने की क्षमता आप बोल सकते हो, आप परचेज कोई चीज़ कर रहे हो, ठीक है, वो इसी से पता चलता है क्या जो आप परचेजिंग पावर जो होता है कंज्यूमर का, कंज्यूमर मतलब एक पर्सन मैं हूँ, मैं कोई चीज़ कंज्यूम करता हूँ, मैं मार्केट से कोई चीज़ खरीद रहा हूँ, क्या मैं चीज़ों को खरीद पा रहा हूँ या नहीं खरीद पा रहा हूँ, वो मुझे पता चल रहा है INFLATION से। मतलब परचेजिंग पावर कंज्यूमर का कैलकुलेट कर सकते हैं by using the term INFLATION। Number second, उसके बाद to know the real value of money. Money का रियल वैल्यू क्या है? सपोज आपके पास टेन रुपीज़ है, आपके पास फिफ्टीन रुपीज़ है, आपके पास ट्वेंटी रुपीज़ है। आपने क्या किया, आपको मिल्क का पैकेट लेना है। मिल्क के पैकेट लेने के लिए आपने दस रुपये दिया, दैट मीन्स आप दस रुपये में मिल्क खरीदना चाहते हो, लेकिन दस रुपये में मिल्क नहीं मिल रहा है। आप फिफ्टीन रुपीज़ दे रहे हो, हाफ के जी का मिल्क लेना चाहते हो, नहीं मिल रहा है। आप ट्वेंटी दे रहे हो, नहीं मिल रहा है। आप ट्वेंटी टू रुपीज़ दे रहे हो, तब आपको मिल रहा है। मतलब जो है ये आपका रियल वैल्यू बता रहा है मनी का कि ट्वेंटी टू रुपीज़ में तो आपको मिल्क मिलेगा ही मिलेगा। मतलब ये है कि आपको वैल्यू बताता है, ठीक है, मनी का क्या वो मनी जब आप यूज़ करते हो, मनी जब आप यूज़ करते हो उसकी अफोर्डेबिलिटी कितना है, to know the affordability of the money given to the person, ठीक है, ये हो गया INFLATION का। तीसरा point of discussion is increasing inflation decrease the purchasing power of person if salary remain same. Most important point है, जितना INFLATION बढ़ जाता है, सबसे पहला पॉइंट जो है INFLATION होता है क्या है, ठीक है, वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन क्योंकि व्हाट वाला पार्ट इसके बाद है, जो इन, जितना INFLATION बढ़ जाते हैं, जितना गुड्स एंड सर्विस का प्राइस जो है बढ़ता जा रहा है, उससे क्या होता है, परचेजिंग पावर डिक्रीज होता जा रहा है। जैसे मैंने अभी बोला, एग्जाम्पल मैंने आपको दी, ट्वेंटी टू रुपीज़ में आपको मिल्क का पैकेट मिलता है, लेकिन INFLATION हो जाएगा twenty five rupees milk packet हो गया, थर्टी रुपीज़ मिल्क पैकेट हो गया, तो दैट मीन जो ट्वेंटी टू रुपीज़ में आप खरीद रहे थे टू थाउजेंड ट्वेंटी में, अब वो आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में कितने रुपीज़ का, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। मतलब INFLATION हो गया, उसकी वजह से क्या हो गया, परचेजिंग पावर जो होता है वो रिड्यूस होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्री ओरिएंटेड भी है, मेंस ओरिएंटेड भी है, स्टेटमेंट्स में पूछा जाता है, ठीक है। अगर सैलरी सेम रहेगी, क्योंकि जो पिछले साल आपकी सैलरी टेन थाउजेंड थी पर मंथ के हिसाब से, ठीक है, इस साल भी वही सैलरी है, तो, तो आप तो अफोर्ड नहीं कर सकते हो, तो दैट मीन्स आपकी सैलरी भी फिर बढ़नी चाहिए, तब आप उस चीज़ को अफोर्ड कर सकते हो, ठीक है। जो आप बाकी चीज़ों पे मनी लगा रहे थे, ठीक है, आप, आपको पता है आपको टेन थाउजेंड, टेन के था सैलरी, लेकिन आपको मिल्क एक साल में जो एक महीने में जो मिल्क आप यूज़ कर रहे थे उसको टू के लग रहा था, मिल्क पे खर्चा लग रहा था, तो बाकी एट थाउजेंड जो है आप किसी और काम में यूज़ करते थे, बाकी चीज़ों में अपने पेरेंट्स को देते थे, एजुकेशन पे लगाते, अपने बच्चों के हेल्थ के लिए लगाते थे। ये एक बेसिक एग्जाम्पल है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया है, उसके बाद क्या हुआ, INFLATION, INFLATION हो गया। तो लेकिन अब क्या हो गया, अब जब आपके पास सैलरी तो सेम ही है, INFLATION तो चल रहा है, लेकिन आपकी सैलरी सेम है, तो that means अब आप थ्री के में जो है आप परचेज कर पा रहे हो, थ्री के आपको कंज्यूम हो रहा है किसके ऊपर, स्पेंड कर आप मिल्क के ऊपर। That mean जब सैलरी सेम रहती है तो उसकी वजह से आपका परचेजिंग पावर जो था वो रिड्यूस देखने को मिल रहा है। So we need to calculate INFLATION to accommodate the impact it causes to the population. So हमें इसलिए INFLATION को कैलकुलेट करना पड़ता है सो that क्या होता है कि जो भी इम्पैक्ट होता है, जो भी INFLATION की वजह से इम्पैक्ट आता है पॉपुलेशन के ऊपर, उसको एकोमोडेट करें। फिर उसी तरीके से सैलरी बढ़ाई जाएगी, उसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा जो गवर्नमेंट जो स्टेप्स ले रहा है उस तरीके से वो स्टेप्स ले रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि INFLATION हो रहा है तो गवर्नमेंट बोल रहा है चलो INFLATION होने दो, फिर जो पुअर पॉपुलेशन होते हैं वो भी अफोर्ड करने चा-, कर लेने चाहिए, तो उनके उसके हिसाब से भी उनको भी मनी देखने को मिल रहा है। दिन में जो उनको फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिल रहा था किराया कहीं पर, अगर कहीं पर काम करते, अब वो क्या करेंगे, उनको सिक्स हंड्रेड मिलेगा, प्राइस बढ़ता जाएगा, ठीक है। ये आ रही बात समझिए, किसी चीज़ का प्रोडक्ट प्राइस बढ़ता जा रहा है, फिर पुअर पर्सन उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, तो क्या हो रहा है, ये दिन में जो अगर काम कर रहा है, दाढ़ी अगर ये ले रहा है, दिहाड़ी अगर ये ले रहा है फाइव हंड्रेड, इसको अब सिक्स हंड्रेड मिलेगा, सो that यहाँ पर ये इसको ये इसको जो है इस चीज़ को परचेज कर सकते। बहुत सारी एग्जाम्पल है जो आप समझ सकते हो। ये था यहाँ पर पॉइंट ऑफ डिस्कशन था, ठीक है। डेटा यूज्ड, ठीक है, यहाँ पर लिखा है data used in many ways by the government and businesses and play an important role in setting economic policies. जो भी गवर्नमेंट क्या करता है या बिजनेस क्या करते हैं, वो डेटा का यूज़ करते हैं, बहुत सारे तरीकों से डेटा का यूज़ करते हैं। किस लिए यूज़ करते हैं, जो कि जो भी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ होती हैं उन इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को सेट करने, क्योंकि इकोनॉमिक पॉलिसीज़ एक ब्यूरोक्रेटी बना लेता है, ठीक है। उन पॉलिसीज़ जब बनाई जाती है उन पैरामीटर्स को जहन में रखा जाता है कि INFLATION मार्केट में अगर INFLATION है उन पैरामीटर्स को इंक्लूड किया जाता है जब भी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, ठीक है। ये आप लिख सकते हो आंसर राइटिंग में, आप आराम से कर सकते हो। So most important point of discussion is what is INFLATION. INFLATION क्या है? ए जनरल राइज मतलब होता है ग्रेजुअल राइज, स्लोली होता है, ठीक है, स्टडीली होता है, ठीक है। A gradual rise in price of goods and services over a sustained period of time. Long period of time तक क्या हो रहा है, जब प्राइस गुड्स का प्राइस बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, जैसे आज हम पटेटो की बात करेंगे, सपोज ट्वेंटी रुपीज़ के जी है, अगले साल देखेंगे फिर हो गया टेन रुपीज़ हो गया थर्टी, फिर से देखेंगे फिर से हो गया थर्टी फाइव, फिर से देखेंगे हमने फिर हो गया थर्टी टू, फिर से हो गया थर्टी थ्री हो गया, सॉरी थर्टी फाइव हो गया, फिर थर्टी सेवन हो गया, इस तरीके से जब टाइम मतलब पाँच छः साल चार साल पाँच साल कंटिन्यूसली उस प्रोडक्ट का प्राइस जो है, गुड्स या सर्विसेज का प्राइस जो है बढ़ता जा रहा है for a sustain period of time, उसको नाम दिया जाता है INFLATION।
ठीक है, जनरल राइज अपोज्ड होता है सडन राइज को। जैसे अभी कोई चीज़ है, पेट्रोल का प्राइस जो है सपोज एट्टी रुपीज़ जो है वन लीटर है, लेकिन पेट्रोल का प्राइस अचानक से हो गया एट्टी टू, कल फिर से क्या हो गया, फिर से एट्टी वन हो गया, परसों फिर से हो गया एट्टी हो गया, तो ये हो गया सडन राइज। तो सडन राइज को हम INFLATION के अंदर नहीं लेते हैं, हम क्या लेते हैं, ग्रेजुअल राइज हम लेते हैं INFLATION के अंदर। ठीक है, ये आपको समझ आना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट चलेंगे, goods and services are to be tracked to know about the INFLATION in the economy. Goods और सर्विसेज को ट्रैक किया जाता है क्या पता करने के लिए, INFLATION जो है, INFLATION जो है इकोनॉमी में जो INFLATION हो रही है उसको ट्रैक करने के लिए। तो गुड्स और सर्विसेज को ट्रैक किया जाता है जिससे हमें पता चल रहा है कि INFLATION कितनी है इकोनॉमी में। अरे बात समझ, tracking all goods and service is virtually impossible. अगर हम वर्चुअली देखेंगे तो ये बहुत इम्पॉसिबल होता है कि सभी गुड्स एंड सर्विसेज को हम क्या करें, ट्रैक करें, फिर देखेंगे कि कितना बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है, कितना प्राइस बढ़ता जा रहा है, तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है, वो हेक्टिक बन जाता है। फिर करें क्या, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। Over a period of time हम क्या करते हैं, विद टाइम के साथ साथ compared with a continuous number of years हम क्या करते हैं, कंटिन्यूअस नंबर ऑफ ईयर्स को ले लेते हैं, ना कि सिर्फ एक ही साल, ना कि एक ही मंथ, ना ही एक दिन, ना ही एक वीक, लेकिन हम क्या करते हैं, हम काफ़ी ईयर्स लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक साल या दूसरा साल या तीसरा साल या चौथा साल या, तो कंटिन्यूसली हम क्या करते हैं, बहुत सारे ईयर्स को एनालिसिस करते हैं, फिर हम एक कंक्लूजन पर आ जाते हैं। आ रही बात समझ, ठीक है। फिर हम जो है उसके हिसाब से हम जो है डिसाइड कर लेते हैं रिलेटेड टू INFLATION। ये तो हो गया INFLATION। सबसे पहले मैंने why do we need INFLATION, सबसे की पॉइंट इसमें क्या रहेगा, INFLATION से पता चलता है परचेजिंग पावर ऑफ मनी क्या होता है, number first point of discussion. उससे हमें पता चलता है मनी की अफोर्डेबिलिटी कितनी है, इस ये सेकंड पॉइंट ऑफ डिस्कशन था। ती-, दू-, दूसरा पॉइंट ऑफ डिस्कशन जो था व्हाट इज INFLATION, मैंने बोला ग्रेजुअल राइज, जनरल राइज बोल सकते हैं ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है, over a sustained period of time. ये डेफिनेशन पता होनी चाहिए जो आप लिख सकते हैं, जो आप एग्जाम में पूछा जाता है स्टेटमेंट में, प्री में। उसके बाद जो है टाइप्स ऑफ INFLATION, फिर टाइप्स क्या क्या है INFLATION के। टाइप्स जो है INFLATION के, एक होता है रेट बेस्ड INFLATION, याद रखना, एक होता है रेट बेस्ड INFLATION और दूसरा जो होता है that is the cause based INFLATION। Cause based, तो आप क्या लिखोगे, INFLATION के दो टाइप्स हैं, one is rate based INFLATION, second is cause based INFLATION। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा which of the following is true about the rate based INFLATION, नीचे ऑप्शंस दिए होंगे, which of the following is true about the cause based INFLATION, नीचे दिया होगा। यहाँ पूछा जाएगा INFLATION can be classified on the basis of option A rate based, option B class cause based, option C both rate and cause based. या जो रेट बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे वो पूछा जाएगा कॉज बेस्ड में, फिर आपको आइडेंटिफाई करना कौन सा ट्रू है कौन सा ट्रू नहीं है। तो यहाँ पर जब देखते हैं हम यहाँ पर INFLATION, हाँ टाइप्स ऑफ INFLATION, तो आप बताओगे सबसे पहला INFLATION that is rate based INFLATION। Rate based INFLATION में सबसे पहला पॉइंट जो आता है that is creeping और क्राउलिंग INFLATION। याद रखना creeping INFLATION is also called as crawling INFLATION। अलग अलग बुक्स में बहुत सारे अलग अलग डेटा दिया जाता है, लेकिन जो मेरे नोट्स पे ये डेटा है बस आप यही याद रखो, ये आप मेंशन करना है इस हिसाब से, ठीक है। आप नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। मैंने क्या बोला, रेट बेस्ड INFLATION में सबसे पहला पॉइंट जो है दैट इज क्राउलिंग INFLATION या क्रीपिंग INFLATION, ठीक है। जब INFLATION क्या होता है, रेट, रेट के बेस पे, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो जीरो टू फाइव परसेंट ये रेट है, ठीक है, ये परसेंटेज है। INFLATION, जब INFLATION होगा जीरो टू फाइव परसेंट के आसपास, आ रही बात में, जैसे कोई प्रोडक्ट जो था हंड्रेड रुपीज़ का था, अब वो हो गया वन हंड्रेड वन का, वन हंड्रेड टू का, वन हंड्रेड थ्री का, वन हंड्रेड फोर का, वन हंड्रेड फाइव का, मतलब इसी को बोला जाता है one zero two five percent के आसपास वो जो है बढ़ता जा रहा है, INFLATION देखने को मिल रहा है। Called as creeping inflationary tendency, इसको दूसरा नाम दिया जाता है क्रीपिंग इन्फ्लेशनरी टेंडेंसी, इसको नाम दिया जाता है किसको, क्रीपिंग INFLATION को। देखो होता क्या है एक्चुअली, ये समझना जरूरी है। जैसे देखो इंटरलिंकेज कैसे टॉपिक्स को किया जाता है, जब आप ऐसे में टॉपिक्स लिखते हो आपको चीज़ों का इंटरलिंक करना पड़ता है, या मेंस में आप आंसर लिखते हो आपको चीज़ों का इंटरलिंक करना पड़ता है, तभी अच्छे मार्क्स मिलते हैं। देखो यहाँ पर क्या होता है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ, इंडस्ट्रियल ग्रोथ अगर है, इंडस्ट्रीज में कुछ प्रोडक्ट बन रहा है, इंडस्ट्रीज में काम चल रहा है, तो वहाँ पर कौन काम करेंगे, वहाँ पर लोग काम करते हैं। तो दैट मीन्स लोगों को क्या मिलेगा, उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। एम्प्लॉयमेंट से क्या मिलेगा, उनको सैलरी मिलेगी, मनी मिलेगा लोगों को। लोगों को जब मनी मिलेगा उनका परचेजिंग पावर ऑफ कंज्यूमर, तो वो क्या करेंगे, वो उन पैसों को खर्च करेंगे, वो परचेज करेंगे, ठीक है। उसका मतलब जब लोगों के पास पैसा है वो कोई चीज़ परचेज करे, इससे क्या होगा, डिमांड बढ़ जाएगी। जब डिमांड बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली क्या होगा, INFLATION हो जाएगा। लेकिन अगर लोगों के पास पैसा ही नहीं है, सपोज मार्केट में कोई चीज़ आ गया है, ठीक है, सपोज हंड्रेड रुपीज़ का कोई प्रोडक्ट आ गया है, लेकिन लोगों के पास हंड्रेड रुपीज़ नहीं है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, अब इन्हें इसने इस जो शॉपकीपर है या जो सेलर जो होता है, इसको, इसको इसने इस चीज़ को लाया है, ठीक है, लेकिन खरीदने वाले नहीं है क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं जो अफोर्ड कर सकते हैं। तो वो क्या करेगा, ये इस, इस प्राइस को कम करेगा, ये बोलेगा चलो नाइन्टी दे दो, एटी दे दो, सिक्सटी दे दो, ठीक है। तो ये एक कंडीशन होगी। लेकिन दूसरी कंडीशन ये होती है, लेकिन जब यहाँ पर क्या होता है, जब हंड्रेड रुपीज़ का कोई प्रोडक्ट होता है तो लोगों के पास पैसा जब ज़्यादा होता है, परचेजिंग पावर ज़्यादा, वो डिमांड करेंगे उस चीज़ को, हमें ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। तो क्या होता है, इसका प्राइस जो होता है मार्केट में क्या होगा, वन हंड्रेड टेन रुपीज़। अगर सेलर जो था वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में भी इसको बेच रहा है तो कोई इशू नहीं, क्योंकि हम डिमांड करें चीज़ को, उसको पता है अगर ये पर्सन वन हंड्रेड टेन में नहीं खरीदेगा दूसरा पर्सन तो खरीदेगा, क्योंकि उसके पास परचेजिंग पावर है, उसके पास मनी है, वो डिमांड कर रहा है चीज़ों को। तो ये इस तरीके से इंटरलिंक करना पड़ता है। इंडस्ट्रियल ग्रोथ से देखो INFLATION कैसे हो रहा है, आ रही बात समझ। ये देखो ये डायरेक्ट लिंक यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर आप देखो एक्चुअली चल क्या रहा है प्रोसेस, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
This is controlled in question आ जाएगा कि जो आपके पास क्रीपिंग या क्राउलिंग INFLATION है, ये कौन सा आपको बोलना ये कंट्रोल्ड INFLATION है, ये इकोनॉमी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये होना चाहिए। आ रही बात समझ। Considered healthy for an economy, question पूछे ऐसा कौन सा INFLATION का टाइप है जो कि कंसिडर किया जाता है कंट्रोल्ड INFLATION के अंदर, और या तो उसको बोल सकते हैं ये हेल्दी होता है इकोनॉमी के लिए, इंपॉर्टेंट होता है इकोनॉमी के लिए, ज़रूरी होता है इकोनॉमी। आपको बोलना है क्रीपिंग या क्राउलिंग INFLATION। दूसरा जो होता है that is the walking INFLATION। ये हम नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन जो होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे। आज मैं यहाँ पर ही रुक रहा हूँ। ये KAS बैच के लिए था, जो SSB के लिए भी जो पढ़ रहे हैं उनके लिए भी था, हर एक के लिए ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ। ये इसी तरीके से हम चलेंगे, अच्छे से मैं एक्सप्लेन करूंगा फुल फ्लेज तरीके से। ये 5 महीने आप अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं जब तक आपका एग्जाम हो जाएगा, सो दैट फिर फ्यूचर में आप कोई भी एग्जाम जो है दे सकते हो। ठीक है, thank you so much for watching me.